तो आज आज आपकी क्लास 11 का फस्टे आए पिटा तो आज हम फस्टे और फस्ट चैप्टर इस्टार्ट करेंगे और आज प्रस्ट चैप्टर हैं आपका सैट जैसा की लिखा है सैट का मतलब आप जानते हैं पेटे सैट कहते हैं किसी कल्थ संप आप बेल डिफाइन ऑबजयक्ट जैसे आपने सैट यह लिखा है इसके एक्शूल है कि और हम भी इसको लिखते हैं इस करली ब्रेक्ट के अंदर जो भी सके मेंबर होंगे जो इसमें होंगे इस करले करता है जैसे आपने पड़ा होगा है सेट क्या होता है कि वह की सध है यह आपका एक किसी चीज को आपने सही से अरिजमेंट करके रह रखा हुआ है तो यह कहते हैं यह इसका सब्सक्राइब होते हम जो भी आपको होते हैं कि मालव हमने कपड़ें रखें और इस तरीके से इसको तो मैथमेटिकल अगर डेफिनेशन की रूप में देखें तो बेटें लिखेंगे कि दा बैट इफाइंड ऑब्जेक्ट्स अब इसके लिए आप मालों कि यह आपके इसको लिखने की दो फार्म होती है एक हम लिखते हैं इसको रोष्टर फार्म का नाम दिया है फार्म साथ सेट के लिए दो फार्म है बेटे रोष्टर फार्म और सेट बिल्डर फार्म रोष्टर फार्म में कैसे लिखते हैं जैसे कोई भी आपने नम्बरी कर दी सीधे कि इसको हम ने लिख दिया तो यह अपकी रोष्टर फार्म रिए लिस्टेड फार्म करदें इसeti फार्म अब लिस्टेडट एव ऊएए विकष्टहुन लेदित के रूप और जो दोतुत ऑफ्ञानों आप इस तहीर लिखेशा है जैसे आपने एक कोई एक्जाम्पल लिया आप में लिख दिया पिटे कोई सैट है और यह बंटू-345 नंबर से हैं और यह सैट की फार्म में विए कविए करनी ब्रेक्ट के अंदर लिखे हुए पर आप अगर इसी को रोश्टर फार्म में अगर लिखेंगे हम इसकी सेट फिल्टर फार्म यह होती है अगर इसको हम लिख देंगे एक्स सच बैट यह सिंबल है यह किसका सिंबल कराता है और आपका यह एक्स नंबर अप्टू-5 यानिकी नेच्रल नंबर लिए गए अप्टू-5 तक के यह इसकी एक फॉर्म यह भी हो सकती है चाहिए आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो वह एक यह बात आपके माने जाएग है तो एक अगर किसी समय है तो कोई भी आपजेक्ट नहीं तो नहीं तो जाएगा आपका इंपटी सेट यह काल ही सट हो गय को और इमपर शेट और इसको फाइए एक एलफा वेट है सभाई इसां करते हैं इसका सिंबल यह रो को नीचे से उपर तक क्रॉस कर दिया तो यह जाता है अब इसका जो और टाइप जाते हैं किसी आप नबर आप सकते हैं जिनको गिंपारित सकते हैं वो कहलाथ है जिसको कर सकते में इसको गिपाइनाइट तो वह इंट होगा एक आपके साल में अगर नमबर आप मन्त कितने होते हैं तो आप इजली बता सकते हैं नमबर मंथ 12 होते हैं और हमने काउंट कर सकते हैं जनरी भरवरी मार्च अप्रेल माई जून जुलाई अगर सेप्टेमबर एक्टूबर नमेंबर और इसके बाद इसमें और नमबर आप सेट में डिस्जॉइंट सेट क्या होता है अगर नहीं करता है तो यह कहलाता है आपका डिस्जॉइंट सेट ऐसे इसमें एक और होता है जुड़ की युटा सेट एड़ जुएंट सेट को इसमें आप दोनों अलिमेंट 동안ो सेट के वैंट्स किसी लेवल पर अगर वह कॉमन है या मैस करतें तो आता है हो एड़जॉइंट सेटिंग अपटें देखे है एक और इसमें आता है जक्वल सेट किसकी बात करते हैं हम इ एवरी ऐलिमेंट आप सैट एयर बंसाट इंपल्स टू था सेम अफ अधर सेट यानि दो साइड हैं आपके पास बिटे एक सेट में आपके में जितने भी हैं ठीक उसी टाइप के उतने इंपंडर अगर दूसरे ऐसे में हैं ठीक है तो सारे अलिके आपके इसमें आपके एक स जो आएगा है तो यह आक्बम उपटाक्याइए ह से इको अैकोवेन्ट सैट में होता क्या है कि इसमें नमबर आप element equal होते हैं जरूरी नहीं है वो की वो सेम हो नमबर आप element means जैसे सेट आपका A है और यह 123 है आपका विटा और B है और इसमें आपका X, Y और यह Z है तो इनमें कोई equality नहीं है बट यह equivalent होंगा क्योंकि कि नमबर आप element तीन इसमें 123 इसमें भी नमबर आप element कितने हैं 123 तो यह इनकी नमबर आप element अगर एक रहूंगे तो यह किलाएगा आपका इक्कुवेलेंट सेट तो इक्कुवेलेंट सेट में डिफ्रेंस समझ में आ गया होगा सीधा सा कि उसमें आपका इच एड़ एड़ एलिमेंट इक्कुवेलेंट इक्कुवेलेंट सेट अगरेंट इसको नोट करने जेए विटा यह सेट और इसकी कुछ टाइफ है उनको और डिफाइन करते हैं हम पिटे इसका एक आता है सबसेट सबसेट अजर आपका विटेट तूसेट, if इच Each element of set A is present in set B A called A is subset of B अगर A के सारे element B में सामिल हैं तो B इज़्दा A के सारे element अगर B में हैं तो इज़्दा सबसेट आफ B कहलाएगा आप एक्जाम्पिल के लिए देख लिए इस तरीके से एक कोई सेट लिया आपने 1,2,3,4 और सिमिलरली भी अगर आ लिया आपके विटे 1,2,3,4,5,6 मालो ऐसा है तो एक जितने भी मेंबर्स हैं वो सब के सब इमें दिखाई पड़ रहे हैं एक सारे element अगर भी में दिखाई पड़ रहे हैं तो आप इस लिख देंगे एक इस अबसेट आप भी दिस इस इड़ सिंबल आप सब सैट एड़ सबसेट अब भी और इस कोल सबसेट इस आप सबसेट एजिट के लिए तो यह आपका सबसेट हो गया इसलिके बार एक और आता है पावर सेट यह आपका है पावर सेट पीटे पावर सेट क्या होता है नमबर आफ टोटल नमबर आफ नमबर आफ सबसेट आफ आफ सेट इस सबदी के इस सबसेट आफ आफेटनंगी यच्य sense आफ त वावर आफ एर ला आफ एस खاح नमबर कि यह अगर आपका सब्सक्राइब हो सकते हैं उसके अंदर करते हैं कि पावर से जैसे एक्जाम के लिए अगर आप तो इसमें तो इसमें टोटल नमबर आप सबसेट कैसे लिखेंगे तो नमबर आप सबसेट लिखने के तरीके हैं तो हमारी हो सकते हैं विटे आपका यह इसको एक्स वाई आएक्स कॉमा वाई ऐसे लिखा जाएगा और एक यह फाई यह सम्में रिक्लूट रहेगा तो यह आपका क्या हो गया वन टू थ्री पूर तो टोटल नमबर आप सब सेट क्यों होंगा विटे फूर अगर हम इससे फार्मुल से देखें तो इसमें यह जो कार्डिनल न पर ंरोस पोर मिएट विखेंस वाने कального सेट को लिखने का और समझने की हो जाएगा लएनन में क्या पढ़ा आपने पता सेट का आपने पॉर्म्स पढ़ी सिसमें कि कि आपके सेट क्या होता है सेट की फॉर्म होती है उसमें रोश्टर फॉर्म होती है फिर आपने टाइप आप सेट पढ़ा जिसमें आपने नल सेट पढ़ा डिसॉइंट पढ़ा एड्जॉइन पढ़ा और आपने पावर सेट पड़ा सबसेट पड़ा और भी कुछ इसके टाइफ हैं ठीके विटा वो उसको हम आगे नेक्ट रेक्चर में डिसक्स करेंगे अभी आपको इतना ही कर लीजिए थैंक्यू थैंक्यू सो मच